नमस्कार दोस्तों मैं सुनीता रोड़ा आज दे एपिसोड पिस्टा दस्वागत करनी है अज जब आपना जा रहे हैं गुडवाले चावल जो बारिश्या हुं दिया है या सर्दीदा मौसम हुं दे बहुत टेस्टी लग दे ता अज जब आप गुडवाले चावल बनाने स चावल जोकी में एक किलास चावल लें लग बदर्दा किलो चावल 300 ग्राम तो साड़ी 300 ग्राम तक गुड़ बदाम थोड़े जी बदाम सौगी थोड़ी जी काजी टुकडी नारी अल्कट्या होया सौफ क्यो ते पानी ए समाना पंचाइद है बनानली गुड़ाले चाव हाँगी तोस्तों मैं चावला तो डबल पानी यानि की लगबग एक किलो पानी जो वकी मैं गरम कर रहे आं ते ओंदे विच्छे गरम कहोरे पानी दे विच्छे जड़ाकी गरम हो जगया थोड़ा काफी गरम पानी बुल्बले जे हलकी विच्छे उठन लगए ओंदे विच्छे में गोड पारी या ताकी गोडवाली चाशनी बांच जावे आ देखो गोड जड़ाकी में थोड़ा देखो तोड के पाया हुए है ताकि चाशनी जल्दी बांजिवे एक पानी दे विच जल्दी खोर जावे दोस्तों मैं थोड़ा मिठ्था ज्यादा पा रहे हैं आम तो लोग अध्दा मिठ्था पांदे हैं पर अध्दे मिठ्थे वाले विचे मिठ्था थोड़ा जाए काट रहेंदा है अगर किसे नूँ ज्यादा मिठ्था नहीं पसंद तो अध्दा मिठ्था पाके भी चावल बना सकते हैं दोस्तों ऐस त्रीक के नला फ़ोड़ा जब चाशनी नूंही लाँदे रहाँंगे ताकि गोड असानी नल खोर चावे ते जल्दी खोर चावे ठीके दोस्तों होने इसको बाद आप चाशनी त्यार होुँदी बेट करने हैं दोस्तों होना जड़ी बनी होई च खोड़ा बोड कच्रा हुंदा है वो निकल जावे हुंचाशनी आप इंदे वीचे पोनली ते होन इंदे वीचे आपा बाकी समान पाना है क्यों जो कि में लगबग एक कट्छी पारी हैं कि दूस्तों नीचे आप जाल रही है क्यों तो अपना ड्राइब फ्रूट बोगेरा सारा कुछ इकठा पादेना है नले चावल बिचे पादेनी है कुछ पाके यह सारा कुछ पाके दोस्तों फेर उस्तों बाद आपकी करना है अच्छी तरह फिलाब के चावलण टीक उककर बन कर देना है एक विसल आन दी आपा वेट करांगे ठीक है दोस्तों आप विसल आन तों बात चलिए एक्स्ट्रा स्व्टी में ओं आपा निकाल तकन खोलें तो बार दोस्तों आदेखो कुछ चावना दी पूजिशन एमेती होएगी होना पकी करना है कि इन्ना नू एस्ट्रीक के न थोड़ा हिला लवांगे तांकि चिड़ा ड्राइफ फ्रूट्स तेल सौंफ गयरा है ओ अपने उपर आगे सारे चावना देविच मिक् अपने टुटनना ठीक है खिले खिले चावन रहे ते उस्तों बाद दोस्तों अपने चावन बिल्कुल रेडी ने ते इन्नों सर्व करो जिवे मची खाओ मिठे चावन अपने त्यार ने एस चाइनल नों सब्सक्राइब करो आप दे लाइक ते कोमेंट चरू तो ठैंकि कि दूस्तों